नमस्कर दोस्तों मैं हूँ जोती जहाया और इंडियन फूर्ड विज जोती में आपका स्वागत है तो आज मैं आपको मस्रूम को साफ करने बता रही हूँ कि कुकिंग से पहले आप मस्रूम को किस तरह से कट करेंगे किस तरह इसे अच्छी तरह से आप साफ करेंगे बनाएंगे तो ये आपको इसली कोई भी वेजिटेबल सौप में मिल जाएगा आप वहां से ले सकते हैं तो ये देखिए ये है मस्रूम जो मैंने ये लिया हुआ है इसे मैं आज आपको साफ करने के लिए बताऊंगी ये देखिए फ्रेंड्स ये मैंने चोपिंग बूड ले लिया है और ये देखिए इसे मैं एक-इक कड़के किस तरह से इसे साफ करती हूँ ये है एक मैं मस्रूम ये निकाल लेती हूँ इसे मैं अच्छी तरह से ये डंटी जो है ये एजिली निकल जाएगा आपका आराम से आप ये टंटल निकाल दिजे और इसे साइड में रख दिजे और उसके बाद ये जो है ये देखिए ये बहुत पतला होता है इसका जो ये स्कीन है ये इसे आप इस तरह से आराम से आप इसे निकाल सकते हैं ये देखिए ये कितने आसानी से निकल रहा है तो यह देखी फ्रेंड्स, यह मैंने साड़े छिलके को पिलाउट कर लिया है साड़ा तयार हो चुका है, तो अब देखिए, अब मैं इसे कट करूंगी, किस तरह से कटिंग करना है, तो वो देख लिजी अब, तो यह है, इस तरह से आप छोटे-छोटे टुक्रों में इसे कट कर सकते हैं, यह देखिए, इस तरह से यह वाला, ऐसे हो गया, उसके बाद इसका डंठल है, डंठल को भी साथ में चोटे-चोटे टुक्रों में इस तरह से कट किजिए, то यह हो गया, एक तरीका तो यह हो गया, आप इस तरह से कट कर सकते हैं, और दूसरा तरीका है कि जैसे आप यह ज़iene कर अंद हैं से आप अपने मन चाहें से अंजी कर लोंगी यह देखी फ्रेंड्स यह जो है मस्रूम यह पुरा मैंने काट लिया है अब इसे मैं अठ्छे से साफ पानी से धो लोंगी यह सारे पानी में डालके बनाने से पहले इसे अच्छे से धो लेना है दो चार पानी से अब धो लेजे उसके बाद बनाए तो यह है मस्रूम बनाने तरीका बहुत आदमी को नहीं पता होता है वो डाइरेक्ट इसी तरह से काट कर डाल देते हैं बना लेते हैं सबजी लेकिन उसे इस तरह से ही साफ किया जाता है तो आप भी इसी तरीके से इसे अच्छे से साफ किजिए उसके बाद ही बनाई और ये मस्रूम बहुत ही तो अगर आपको मेरी ये मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो आप इंडियन फूर्ड विज जोती को चरूर लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिये गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दिजिए ताकि मेरे साड़े वीडियो आप तक पहुंच दी रहें